दोस्तों, अगर जो आप play store से कोई app download कर रहे हो, जैसे इंस्टा, व्हाट्सअप या कोई गेम वगैरह, तो वहाँ पे लिखा रहा होगा pending, या तो pending लिख रहा होगा और गोल गोल घूम रहा होगा, या तो फिर लिख रहा होगा वेटिंग फॉर नेटवर्क, ऐसा। अगर जो इस प्रॉब्लम से आप परेशान हो दोस्तों, तो इस Video को बस ध्यान से देखना। इस Video में एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिस तरीके से दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, आज के इस Video को शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, आपको अपना play store open कर लेना है। Play store जब आप ओपन करोगे दोस्तों, तो यहाँ पे आपको आपका लोगो मिल जाएगा। कई लोगों का यहाँ पे फ़ोटो दिखता है, या तो फिर कई लोगों का जो पहला अक्षर का लेटर होता है, जैसे यस, एम, यह सब यहाँ पे दिखता है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे दोस्तों, तो ये वाला इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब दोस्तों यह वाला इंटरफेस खुल के आएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा मैनेज ऐप एंड डिवाइस। यहाँ पे तो ये जो मैनेज ऐप एंड डिवाइस का ऑप्शन मिला है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक किया। अब इस पर क्लिक करोगे ना दोस्तों, तो आपके सामने यह वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब दोस्तों यह वाला इंटरफेस जब खुल के आपके सामने आएगा, तो यहाँ पे दोस्तों एक आपको मिलेगा ग्राफ करके यहाँ पे, ठीक है। ये देखो ये ग्राफ, और यहाँ पे कुछ लिखा भी रहेगा जीबी वगैरह करके, मतलब आपका स्टोरेज कितना है और भरा कितना है ये यहाँ पे लिखा रहेगा। मेन चीज़ यही है कि आपके स्टोरेज को ये दर्शाता है, रैम वाला स्टोरेज, ठीक है। तो दोस्तों ये जो ऑप्शन है ना आपको, ये जो ग्राफ वाला ऑप्शन है, ये इतना जो दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक किया। जब इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में जितने ऐप इंस्टॉल रहेंगे, जितने भी ऐप आप यूज कर रहे होगे, चला रहे होगे, वो सारे ऐप यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। ये ऐप यहाँ पे दिख गए। अब दोस्तों ये ऐप अपडेट हो हो के हो हो के बहुत ज़्यादा एम बी के हो जाते हैं। जैसे कि दोस्तों यह देखो, यह एक ऐप है ना, वीडियो मेकर करके एक ऐप है दोस्तों। इस ऐप का जो साइज है वो तो play store पे आप सर्च करोगे तो वहाँ पचास एम बी का ही दिखेगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आप देखो मेरे फ़ोन में ये अपडेट हो हो के हो हो के two point seven G B का हो गया है। सोचो जी बी में एक ऐप, ये करीबन तीन जी बी का एक ही ऐप हो गया है अपडेट हो हो के। तो ये देखो, अभी मैं बताना क्या चाहता, आप बस Video को ध्यान से देखो, मैं अभी आपको कुछ दिखाऊंगा, उसके पर से इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे देखो ये two point seven G B का हो गया है। फेसबुक देखो one point six G B, इतना ज़्यादा हो गया है one point six G B, आप समझ रहे हो। ये सब दोस्तों आपको नया app download नहीं करने देता, बस यही, यही कारण है। तो क्या करना है मैं बताता हूँ। यहाँ पे इंस्टाग्राम भी देखो one point four G B, यहाँ पे देखो पिक्सार्ट जो है वो आठ सौ बारह एम बी का हो गया है, इतना ज़्यादा हो गया है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा एम बी के हो गया है, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो वीडियो गुरु जो है वो two point seven G B का हो गया है। तो हमको क्या करना है, सिंपली इसको डिलीट करके नया download करना है, क्योंकि इसको डिलीट करोगे तो two point seven G B आपके फ़ोन से जो स्टोरेज है वो डिलीट होगा। और नया वीडियो गुरु अगर जो आप download करोगे तो पचास साठ एम बी का रहता है ये ऐप, तो पचास साठ साठ एम बी का download कर लोगे तो आपका स्टोरेज कितना खाली हो जाएगा, बहुत ज़्यादा स्टोरेज आपका क्या होगा, खाली हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये देखो ये इतना जब स्टोरेज वाला है तो इसको आपको एक बार क्लिक करना है। यहाँ पे जो ये बॉक्स है यहाँ पे इस बॉक्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने इस बॉक्स पे क्लिक किया। इस बॉक्स पे क्लिक करोगे दोस्तों तो ये यहाँ पे सिलेक्टेड हो जाएगा और सिलेक्ट होने के बाद दोस्तों ऊपर आपको यहाँ पे डिलीट का बॉक्स मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको डिलीट के बॉक्स पे क्लिक कर देना है। डिलीट वाले बॉक्स पे आप क्लिक करोगे दोस्तों तो ये जो ऐप है ना, ये ऐप डिलीट हो जाएगा। अब जब ये ऐप डिलीट हो जाएगा तो आप इतना स्टोरेज खाली कर दिए, ये ऐप जितना यहाँ पे हुआ है टू पॉइंट सेवन जी बी, इतना स्टोरेज खाली हो गया। अब इतना स्टोरेज जब एक बार में खाली हो जाएगा दोस्तों तो फिर आप नया कोई ऐप download करोगे तो बहुत ज़्यादा वो एम बी कराएगा, तो पचास साठ एम बी कराएगा। तो जब पचास साठ एम बी का ऐप रहेगा तो वो download हो ही जाएगा। अगर जो एक ऐप डिलीट करने से नहीं download हो रहा है तो कभी-कभी दो भी कर देना। वैसे दोस्तों ऑलमोस्ट अगर जो आपका एक जी बी का कोई ऐप हो गया है तो उसको आप डिलीट करोगे तो उसके बदले में आप दोस्तों बीस पच्चीस app download कर सकते हो, क्योंकि एक ऐप पचास साठ एम बी का ही होता है। वो आपके मोबाइल में पुराना जब होता जाता है ना तो उसका एम बी बढ़ता जाता है। तो यहाँ पे आप देख लेना आपका जो पुराना ऐप है उसका कितना स्टोरेज बढ़ा है, उससे हिसाब से आप डिलीट करके नया उसको download कर लेना। और नया download करोगे तो उसका पचास साठ एम बी का होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो download pending problem है वो problam solve हो जाएगा। कोई नया ऐप भी अगर जब download करोगे तो वो download होने लगेगा। I hope दोस्तों यह video आपको अच्छा लगा होगा। अगर जो video अच्छा लगा तो like करना, चैनल पर तो subscribe करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।